अगर आपका सपना भी है हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय से MA, MSc, MCom, MTech, MBA इत्यादि कोर्सेज करने का, तो ये वाला वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं कि जो entrance test based courses Himachal Pradesh विश्वविद्यालय चलाता है उसकी नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी कर दी गई है 22/4/2024 को, और 23 तारीख से ही फॉर्म फिल करने, करना शुरू हो चुके हैं। तो अगर आपने अभी तक अपना फॉर्म नहीं भरा है, जल्दी से फॉर्म फिल कर दीजिए और हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय से अपनी पढ़ाई को जारी रखिए। यहाँ पर जो जनरल कैटेगरी की फीस है वो 700 रहने वाली है, और दूसरी तरफ अगर आप यहाँ पर रिजर्व कैटेगरी से हैं, S C, S T, I R D P, E W S इत्यादि से, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि आपकी फीस जो है वो कितनी है, 350 रुपए है। लेकिन इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि M C A, M Tech, computer sciences में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसमें फॉर्म फिल करने के, फिल करने की जो फीस है वो 1000 है, और दूसरी तरफ रिजर्व कैटेगरी वालों के लिए वहां पर 500 आपको पे करना पड़ेगा। तो वेबसाइट यहां पर दी हुई है, देखना यूनिवर्सिटी के यूनिवर्सिटी की www.admissions.hpushimla.in पर या फिर www.hpuniv.ac.in पर जाकर आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। 4 मई तक आपकी आखिरी डेट है फॉर्म फिल करने की, उसके बाद जो है आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे। तो अभी से अपना फॉर्म भर दीजिए, लास्ट डेट का इंतजार मत कीजिए, क्योंकि कई बार साइट में कस-, किसी भी प्रकार की परेशानी और समस्याएं रहती हैं। तो ये तो बात होगी फॉर्म फिल करने की। अब यहाँ पर हम जो तैयारियां करवा रहे हैं, हम करवा रहे हैं एमए हिंदी वालों के लिए, क्योंकि मेरा अपना सब्जेक्ट जो है वो हिंदी है। तो अगर आप भी हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय से एमए हिंदी में करना चाहते हैं तो आप हमारी इस वीडियो को अंत तक देखिए। बाकी लोगों के लिए भी मैं यही कहूंगा कि आपने अभी तक जो भी पढ़ा है ग्रेजुएशन में, अब उसी को ही फोकस कीजिए, और जिस भी पेपर को आप भर रहे हैं उसके पुराने पेपर अपने सीनियर से लीजिए, जिनसे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी आती है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं कि कैसे आप इस एडमिशन प्रोसेस तक पहुंच, पहुंच पाएंगे, और स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर के जरिए आप हम तक पहुंच सकते हैं। अब बात करते हैं एमए हिंदी वालों के लिए, और साथ ही साथ आप लोगों का जो एंट्रेंस टेस्ट का शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है। हालांकि पहले आप लोगों ने देखा था कि 6 अप्रैल को ही एक नोटिफिकेशन जारी कर दी गई थी जिसमें एंट्रेंस टेस्ट का जो शेड्यूल है वो दे दिया गया था। हालांकि अभी 23 तारीख को वही शेड्यूल जो है वो रिवाइज हुआ होकर आया है, और इसको हम यहाँ पर देखते हैं कि कब कब जो है वो आपका एग्जाम होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, देखिए एक तरफ कोर्स का नाम दिया हुआ है, दूसरी तरफ जो है एंट्रेंस टेस्ट की डेट दी गई है। तो यहां से आप देख लीजिएगा कि कब कब आपका एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है। और अगर आप यहां से ही नहीं देख-, देखना चाहते तो आप इन्हीं वेबसाइट पर जाइए, एचपीयू शिमला लिख लीजिए। सबसे पहले आपको जितनी भी इंफॉर्मेशन हैं वो सारी की सारी वहां पर मिल जाएगी, कौन सा एग्जाम कब है। हम बात कर रहे हैं एमए हिंदी की, तो एमए हिंदी यहां पर देखिए 10वें नंबर पर आप देख रहे होंगे एमए इंग्लिश और एमए हिंदी।
तो सात छः दो हज़ार चौबीस यानी कि आपके पास एक महीने से ज़्यादा का समय है। तो अगर आप अभी से ही अपनी तैयारियां अच्छे से कर देते हैं तो आपका ये एंट्रेंस टेस्ट बहुत ही आसानी से क्लियर हो सकता है। ये स्पेशली उन लोगों के लिए वीडियो है जो किसी कारणवश पढ़ाई जो है वो पढ़ाई तो करना चाहते हैं लेकिन उनको सही दिशा नहीं मिल पाती और वो सही तरीके से जो है वो आ, मतलब आ, नहीं कर पाते आगे अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू। तो आज का ये वीडियो उन लोगों के लिए ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जिन्होंने शायद अभी फॉर्म फिल कर भी लिया होगा, लेकिन प्रॉपर गाइडेंस कई बार हमें नहीं मिल पाती है। तो मैं आप लोगों के लिए कहूंगा, पहली कोशिश आपकी यही रहनी चाहिए कि आप हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में ही पहुंचें, अपना एमए वहां से कीजिए। ऐसा नहीं है कि आप कॉलेजेस से नहीं कर सकते, कॉलेजेस भी बहुत अच्छे अच्छे बेहतर कॉलेजेस हैं जहां से आप जो हैं बड़ी आसानी से अपनी एमए की डिग्री जो है वो कर सकते हैं। लेकिन विश्वविद्यालय की बात ही कुछ और है। अगर आप विश्वविद्यालय से एमए करते हैं तो आपकी आपकी पर्सनैलिटी में भी एक अलग तरीके की जो छाप है वो झलकती है। और यहाँ से आपको न सिर्फ यही चीज़ मिलेगी बल्कि आपको एक एक्सपोजर भी मिलता है कि आप विश्वविद्यालय से पढ़े हैं, आप तरह तरह के लोगों का, बड़े सीनियर्स टीचर्स का अनुभव यहाँ से साझा करके आ, मतलब उन उनके साथ रह के सीखते हैं। और यहाँ से न सिर्फ आप अपनी एमए ही करते हैं बल्कि और भी बहुत सारी चीज़ें जो है यहाँ से आप सीख के जाएंगे। नेट, आप नेट की प्रिपरेशन भी कर सकते हैं, आप सेट की प्रिपरेशन भी कर सकते हैं, आप जो है जेआरएफ करके अपना पीएचडी इत्यादि भी यहाँ से जो है वो बहुत आसानी से कर सकते हैं। और उसके लिए आपको किसी दूसरे के पास जाने की जरूरत नहीं है, आप सीधा अपने डिपार्टमेंट में जाइए। डिपार्टमेंट में आपको बहुत सारे लोग ऐसे मिल जाएंगे जिनसे आपको बहुत सारी इंस्पिरेशन जो है वो खुद ब खुद ही मिल जाएगी और आप ऑटोमेटिकली जो है पढ़ाई की ओर प्रवृत्त होंगे। तो मैं उन सब लोगों के लिए यही कहूँगा जो अभी मन नहीं बना रहे हैं यूनिवर्सिटी में आने का या फिर एमए इत्यादि करने का, तो अगर आपका अब अगर आपका ये सोचना है, अगर आप ये चाहते हैं कि मुझे भी पढ़ाई करनी है, तो एक बार ज़रूर आप HPU विजिट कीजिए, अपने सीनियर्स से मिलिए, उनसे मिलके आपको जो है एक पॉजिटिव वाइब्स ज़रूर आएगी। ये मैं नहीं बल्कि जितने भी पुराने स्टूडेंट्स हैं उन सब के अनुभव कहते हैं। चलिए, ये तो बात होगी कि यूनिवर्सिटी में आना आपको बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर आप जो है अपनी पढ़ाई को एक अलग ही दिशा में ले जा सकते हैं और बहुत बेहतर माहौल जो है हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय का है, ये आप सब लोग जानते ही हैं। अब बात ये आती है कि यहाँ पर आपको पढ़ना क्या-क्या है। तो पहली चीज़ तो ये आपको देखना है कि यहाँ पर जो आपका एंट्रेंस टेस्ट है ये सिर्फ ये चेक करेगा कि आप अगर एमए हिंदी में आना चाहते हैं तो आप में कैलिबर कितना है या फिर आपको साहित्य की कितनी समझ है। पहली चीज़ तो इसमें ज़्यादातर यही चीज़ फोकस की जाती है जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर हमने देखे हैं। हालांकि इसके तुरंत बाद मैं आपको एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आप हम HPU के द्वारा जो एंट्रेंस टेस्ट हुआ है उसमें किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे उनको हम डिस्कस करेंगे ताकि आपको पता भी चल पड़े।
तो इसमें आपको सिंपल सी चीज़ एक ध्यान रख लेना है कि बेसिक जो भी आपने तीनों साल, जैसे मैंने पहले ही कहा, वो पढ़ा था, उसको ही पढ़ना है। हिंदी साहित्य का इतिहास शुरू से लेकर के अंत तक, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल, ये आपको पढ़ना है। इसमें जो मुख्य लेखक कौन रहे, उनका लेखन किस प्रकार था, ये सारी चीजें आपको इसमें पढ़नी है। यही यहाँ पर आपको पूछा जाता है। थोड़ा सा आपने ग्रेजुएशन में काव्यशास्त्र के बारे में पढ़ा होगा कि साहित्य किसे कहते हैं, साहित्य शास्त्र से क्या अभिप्राय है, संस्कृत आचार्यों ने क्या कहा, पाश्चात्य चिंतकों ने इसके बारे में क्या कहा। तो भारतीय और पाश्चात्य काव्यशास्त्र के कुछ एक प्रश्न इसमें रहते हैं। सामान्य सी जानकारी आपको व्याकरण की चार पांच क्वेश्चन आपको पूछते हैं। कुछ प्रश्न आपको कार्यालय हिंदी से पूछे जाते हैं, कुछ जो है आपको जो आपका गद्य साहित्य है उससे पूछा जाता है, जिसमें हिंदी नाटक, हिंदी कहानी, हिंदी उपन्यास, हिंदी निबंध, हिंदी आलोचना और जो आपकी जीवनी, रेखाचित्र, संस्मरण, आत्मकथा, डायरी इत्यादि विधाएं हैं, उनसे प्रश्न पूछे जाते हैं। और साथ ही साथ पत्र पत्रकारिता से भी प्रश्न जो है आपको यहाँ पर बनते हैं। तो इन शॉर्ट मेरे कहने का मतलब ये है कि एक स्पेसिफिक कोई सिलेबस हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के द्वारा जारी नहीं किया जाता है, यानी कि यहां पर आपको हिंदी की लगभग लगभग सारी ही बारीकियां जो है वो पता होनी चाहिए, बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल डिटेल से जाके आपको जो है चीजों को पढ़ना है। आपको बहुत आसान आसान या यूं कहें कि बेसिक जो मूलभूत चीजें रहती हैं साहित्य की, मूलभूत चीजें रहती हैं भाषा की, मूलभूत चीजें जो हैं वो आपके साहित्य शास्त्र की, उन्हीं को पढ़ना है, उन्हीं से संबंधित प्रश्न ही यहाँ पर आपको पूछे जाते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपने कंप्लीट ए टू जी तैयारियां करनी है तो आप अपने घर बैठे ही अपनी तैयारियां अच्छे से कर सकते हैं और हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में आप जो है अपनी एडमिशन ले सकते हैं, ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं। तो हमारा एक तारीख से हम नया कोर्स शुरू करने जा रहे हैं उन विद्यार्थियों के लिए जो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में वाकई में एमए करना चाहते हैं, तो उनके लिए हमारा टीचमिंट जो एप्लीकेशन है, टीचमिंट ट्यूशन ऐप पे हमारी क्लासेस लगती हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपने भी हमारे इस कोर्स में एनरोल होना है, जिसमें आपको कंप्लीट हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ाया जाएगा, भारतीय काव्यशास्त्र पढ़ाया जाएगा, पाश्चात्य काव्यशास्त्र, भाषा से संबंधित जहां जहां से आपको प्रश्न बनेंगे वो सारी चीजें आपको जो हम करवा के देंगे और आपका ये एंट्रेंस टेस्ट है इसको क्लियर करवाने में हम आपकी सहायता करने के लिए तत्पर हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपने इस कोर्स में खुद को एनरोल करना है तो स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर के जरिए आप हम तक जुड़ सकते हैं। आपको सिंपली मैसेज टाइप करना है, अपना नाम, नाम के साथ लिख देना है MA Hindi entrance test preparation, और इतना अगर आप लिख देते हैं उसके तुरंत बाद आपको हम अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर लेंगे और व्हाट्सएप ग्रुप में ही आपको टीचमिंट ट्यूशन ऐप का जो लिंक है वो मिल जाएगा और वहां से सीधे आप जो है हमारी एप्लीकेशन के साथ जुड़ सकते हैं और हमारी लाइव क्लासेस के साथ जुड़ सकते हैं। इतना सा काम आपको करना है। और बाकी विद्यार्थियों के लिए भी बेस्ट विशेस, आप लोगों के लिए भी बेस्ट विशेस कि आप हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में जरूर पहुंचें और अपने सपनों को साकार करें, पीएचडी कीजिए, नेट जेआरएफ क्वालिफाई कीजिए और अपने भविष्य को संवारिए। इसी उम्मीद के साथ कि आप हमारी लाइव क्लासेस तक जरूर पहुंचेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपना जो एग्ज़ाम है वो कैसा रहता है एंट्रेंस टेस्ट का, उसको देखेंगे हम अगले वीडियो के वीडियो में। तो तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत। शुक्रिया।